ये देखिए, बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई हुई है। दीदी कैफे यह किस प्रकार की योजना है, इससे स्वयं सहायता समूह की दीदियों को क्या लाभ मिलेगा, इसकी पूरी जानकारी वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आप सबको स्वयं सहायता समूह से संबंधित नई से नई जानकारी बराबर अपने इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए दीदी वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए दीदी, आप सब देख सकती हैं न्यू अपडेट है। दीदी कैफे में खाइए छोले भटूरे और समोसे। यू पी के सभी सरकारी दफ्तरों में होगी यह व्यवस्था। स्वयं सहायता समूह की महिलाएं चलाएंगी रेस्टोरेंट। दीदी कैफे अब उत्तर प्रदेश के सभी सरकारी दफ्तरों में तैयार किया जाएगा। इसका संचालन स्वयं सहायता समूह की महिलाएं खुद करेंगी। यहाँ छोले भटूरे, समोसे, chowmein, bread pakora, pastries, Amul, cold drinks, chips, नमकीन, कुल्हड़ चाय, पकौड़ी समेत पूरा खाना भी मिलेगा। प्रयागराज के सी एम ओ ऑफिस में इसकी शुरुआत भी हो रही है। यहाँ काम भी शुरू हो गया है। जल्द ही यह बनकर तैयार हो जाएगा। सरकार की इस पहल से महिलाओं को रोजगार भी मिलेगा। दरअसल दीदी कैफे का संचालन दीनदयाल अंत्योदय योजना के राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत होगा। नगर निगम डूंडा की ओर से इसकी पहल शुरू हो चुकी है। डूंडा की परियोजना निदेशक वर्तिका सिंह ने बताया कि प्रयागराज समेत पूरे प्रदेश में दीदी कैफे खुलेगा। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में यह एक सराहनीय कदम है। बीस रुपए में चाउमीन व छोले भटूरे। दरअसल दीदी कैफे में जो भी खाने पीने के सामान उपलब्ध होंगे उसकी कीमत भी ज्यादा नहीं होगी। प्रयागराज की स्वयं सहायता समूह की प्रमुख सोनालिका बताती हैं कि प्रयागराज में सी एम ओ ऑफिस में इसका शुभारंभ होने जा रहा है। यहाँ चाउमीन, माइक्रोनी, छोला भटूरा, छोला चावल महज बीस रुपए में मिलेंगे। कढ़ी चावल, दाल चावल चालीस रुपए में, राजमा चावल पचास रुपए में, मूंग की दाल तीस रुपए, पेस्ट्रीज दस रुपए, कुल्हड़ चाय दस रुपए, समोसा पाँच रुपए, दलिया या खिचड़ी चालीस रुपए प्लेट मिलेगा। इसके अलावा अन्य खाने पीने के सामान भी यहाँ उपलब्ध होंगे। सी एम ओ डॉक्टर आशु पांडे ने बताया कि यह पहल अच्छी लगी, इसलिए ऑफिस के कॉर्नर पर इसके लिए स्थान उपलब्ध करा दिया गया। तो जो भी दीदियां स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हुई हैं, उन दीदियों को जो है उत्तर प्रदेश के सभी सरकारी दफ्तरों में दीदी कैफे कैंटीन चलाने का मौका मिलेगा। उनको स्थान भी मुहैया कराया जाएगा, उनको जो है रूम भी दिलवाया जाएगा। वहां पे दीदी अपना रेस्टोरेंट चला सकती हैं और उनको बैठक खर्च भी नहीं देना पड़ेगा। इससे जो है दीदी प्रति माह अच्छी खासी इनकम कमा सकती हैं और आर्थिक रूप से मजबूत हो सकती हैं। उत्तर प्रदेश में यह योजना चरम पे है और स्वयं सहायता समूह की दीदियों को सभी सरकारी दफ्तरों में प्रेरणा कैंटीन, दीदी कैफे, रेस्टोरेंट खुलवाया जा रहा है। दीदियां इसका संचालन कर रही हैं अच्छे से। तो स्वयं सहायता समूह से संबंधित यही अपडेट आई हुई थी दीदी, तो हमने सोचा वीडियो के माध्यम से आप सबको अवगत करा दे। जब आप सबको जानकारी रहेगी तो आप लोग भी अपने राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के कार्यालय ब्लॉक पे जा करके ब्लॉक मिशन मैनेजर से इसकी जानकारी ले सकते हैं और आप भी दीदी कैफे रेस्टोरेंट खोलने के लिए अपने ब्लॉक पर आवेदन कर सकते हैं। तो आज की यह वीडियो आप सबको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आप सबको स्वयं सहायता समूह से संबंधित नई से नई जानकारी बराबर अपने इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो दीदी आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।